बेबी गौर धारावाहिक में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका अपना हरि और भाई साहब आज मैं हूं चंडीगढ़ के अंदर और आपको दिखाने लाया हूं एक और ऐसी जगह जहां पे भाई इतने स्पेशल पराठे मिलते हैं। यहां पे भीड़ लगती है। हमने टाइम थोड़ा ऐसा चूज़ किया है कि जब आपको दिखा पाएँ और भैया से बात कर पाएँ। यहाँ पे इतने ज़्यादा पराठे, इतने बढ़िया तरीके के पराठे और इतने ज़्यादा बढ़िया प्राइसेस पे इतने ज़्यादा बढ़िया साइज़ के पराठे मिलते हैं। आपको सब दिखाते हैं, सब बताते हैं। वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर लो और आ जाओ मेरे साथ भाई ऊँचियाँ निकलना तेरे यार दियाँ। तो आज हम हैं जी चंडीगढ़ में, चंडीगढ़ के सबसे ज़्यादा मशहूर पराठे वाले पे। यहाँ पे भाई साहब चार तवे वाला पराठा बोलते हैं इनको। भैया नमस्कार, क्या हाल चाल है सर?
नमस्कार सर, नमस्कार। बढ़िया सर, बढ़िया।
Thank you so much आपने टाइम दिया भैया।
अच्छा सर,
भैया मुझे बताइए कितना मशहूर है, कितना लोग जानते हैं, ये कहाँ से शुरू किया, कब शुरू किया, सब बताइए।
ये हो गए सर तीस साल।
तीस साल पुरानी दुकान है, बहुत बढ़िया।
हाँ जी हाँ जी सर।
तीस साल से आप चंडीगढ़ में कौन से सेक्टर में है?
सोलह सेक्टर में सर।
चौदह सेक्टर में, सोलह सेक्टर में, सोलह सेक्टर में भाई साहब यहाँ पे चंडीगढ़ में चार तवे के ऊपर पराठे बनाते हैं।
सोलह सोलह। हाँ जी सर।
और राजू पराठा जो है वो चंडीगढ़ वालों की ज़बान पे और दिल पे छाया हुआ है। तो कौन कौन से पराठे होते हैं भैया?
सर आलू प्याज है सर, गोभी गोभी प्याज है सर, पनीर प्याज है सर, ओनली पनीर है सर।
जी अच्छा जी, ओनली पनीर जी,
हाँ जी सर। सर सारा मिक्स है सर।
अच्छा जी,
हाँ जी सर, ओनली प्याज हो जाएगा सर।
अच्छा ओनली प्याज भी हो जाएगा और ओनली मिर्ची भी हो जाएगा?
हाँ जी हाँ जी। नहीं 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 सर, ओनली नहीं नहीं सर।
ओनली मिर्ची नहीं बनाते, कल तक याद नहीं आना चाहिए। बहुत बढ़िया। तो ये अभी जो लगा रहे हैं कौन कौन से पराठे लग रहे हैं
सर अभी तो आलू प्याज का लग रहा है सर, पनीर प्याज का, गोभी प्याज का, सारा मिक्स करके मतलब बना रहे हैं।
जी? अच्छा, सारे मिक्स करके बना, बहुत बढ़िया, सारे मिक्स करके बनाते हैं।
जैसा जैसा ऑर्डर आता है सर वैसा बनाते हैं।
और भाई इधर देखो तेल लगाने का अंदाज भी एक पलटे के ऊपर, ये देखो ये भाई ऑयल लगाने का अंदाज कौन सा वन, वनस्पति है कि रिफाइंड है?
हाँ सर, रिफाइंड है सर, रिफाइंड
रिफाइंड है। और रिफाइंड लगा लगा के एकदम बढ़िया चिकने करके पराठे जो है बेचते हैं। और भैया स्टफिंग एक बार दिखा दीजिए, स्टफिंग कौन कौन सी, ये क्या पड़ा है?
है सर, गोभी प्याज है सर।
अच्छा ये गोभी है और बाकी सब।
हाँ जी सर।
अच्छा पनीर इधर फ्रेश कद्दूकस हो रहा है जी। और उधर वो क्या है भैया?
सर आटे हैं, ये आलू है सर, ये रहा सर।
अच्छा आलू वाला किधर है? अच्छा आलू पीछे से रेडी खड़े हैं, देखो क्या बात है। इधर ये आ गए जी आलू और इसमें मसाले वगैरह मिक्स करके इसकी स्टफिंग बनाएंगे।
हाँ जी सर।
भैया इसकी स्टफिंग रेडी करके दिखाओ, पता चले क्या मसाले डालते हो। इसमें कसूरी मेथी आ गई पनीर में और आलू में, और साथ में आ गया जी प्याज। भैया आना जाना करते रहते हैं। और ये देखो इधर वापस से आ गए हैं प्याज डालने। और ये हो गए जी आपके पनीर वाले पराठे की स्टफिंग मिक्स हो गई है। इधर ये आलू वाले पराठे की स्टफिंग मिक्स हो गई है।
बस पाँच।
और ये गोभी वाला जो है इसको मिक्स करके पेड़े के अंदर लगाया जाएगा। भैया रेट भी बता दीजिए एक बार, क्या क्या रेट है
आलू प्याज का तीस रुपये का है, गोभी प्याज का चालीस रुपये का है, पनीर प्याज का पचास रुपये का है, कॉलोनी पनीर का सत्तर रुपये का है, सारा मिक्स का चालीस रुपये का है।
जी? अच्छा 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 जी, और इसमें साथ में दही और मक्खन साथ में देते हैं, उसका अलग है?
नहीं सर, चटनी मक्खन साथ में, दही अलग से बीस की डब्बी है।
चटनी और मक्खन साथ में है, दही की डिब्बी अलग से बीस रुपए की।
हाँ जी,
और मक्खन कौन सा देते हैं? अमूल?
अमूल भी देते हैं जी, न्यूट्रीलाइट भी देते हैं।
अमूल भी देते हैं, न्यूट्रलाइट भी देते हैं। और भाई इधर पेड़े का साइज चेक करो आप, बारह किलो चौदह किलो का तवा है भाई, और इसके ऊपर जो पराठा है फुल साइज का पराठा बन रहा है।
एक तवा है जी।
और तीस रुपए के अंदर आपको ये तेल डाल के, तेल की नदियां बहा के फिर पराठा रेडी करके देते हैं। भैया एक बार एग्जैक्ट लोकेशन बता दीजिए कहाँ पे अपना? सेक्टर सोलह, सेक्टर सोलह रोज गार्डन, उसके एकदम बाहर आपको पराठों की जो खुशबू है वो आ जाएगी और आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे पराठे बिक रहे हैं।
हाँ
और टाइमिंग भी बता दीजिए भैया। सुबह आठ से छः।
हाँ जी,
बहुत बढ़िया। रात को नहीं मिलेंगे हैं तो रात वाले पराठे नहीं है, ये दिन वाले पराठे हैं।
नहीं नहीं,
और आपको ये देखो भाई, ये फोल्ड करके रखना पड़ता है क्योंकि इतना बड़ा साइज हो जाता है इसका। आलू वाला पराठा जो है पंजाबियों की जान है यार, पंजाबियों वाला पराठा खाते हैं आलू भर के। ओ भाई क्या बात है। पेड़े का साइज चेक करो आप, एक पराठे में आपका पेट भर जाएगा। सारा कुछ जो है आपके सामने ही बन रहा है, सब कुछ फ्रेश है। और ये नीचे भी आपने चकला नहीं रखा हुआ, ये पूरा मार्बल ही रखा हुआ है ना। ये कहाँ से बनवाया था भैया?
बड़ा साइज स्पेशल बनवाया गया है सर।
ये कोटा से है।
हाँ जी हाँ जी,
ये भाई देखो बड़ा एकदम ग्रेनाइट का वो पीस है, उसके ऊपर ये फ्लैटन कर रहे हैं पराठे बैक टू बैक। और चार तवे जो हैं वो लगातार चल रहे हैं, पूरी टीम के साथ काम करते हैं और टीम जो है पूरी लगी हुई है इसके ऊपर। ये देखो जी, ये चटनी है और इसमें क्या पुदीना टमाटर है,
टमाटर, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन।
टमाटर, हरी मिर्च, अदरक, लहसुन। और इधर प्लेट्स लग रही हैं जी बैक टू बैक। ये है जी अंदर अचार का डिब्बा और आपको डुबकी लगवा के लाता हूँ अंदर। ये देखो भैया, एक बार इसको ज़रा सा चला के दिखाइए चम्मच से। ये देखो भाई, ये है अचार अंदर, और आपको यहाँ पे अचार के साथ या चटनी के साथ पराठे मिल जाएंगे, मक्खन साथ में मिलेगा और दही लेना है तो उसके एक्स्ट्रा लगेंगे। और ये है जी पूरा का पूरा सेटअप, आप एक बार देख लो, पहचान लो लोकेशन। ये कौन सा हॉस्पिटल है भैया सामने? चलो भैया, हाँ जी, सोलह का, ये सोलह का हॉस्पिटल है जी सामने, और इसके एकदम सामने ये आपको सेटअप दिख जाएगा।
ये सोलह का हॉस्पिटल है सर, सोलह का सोलह का। हाँ जी।
सुबह आठ से लेके छः बजे तक आपको यहाँ पे ऐसे ही पराठे जो हैं वो सिकते हुए और बिलते हुए और बनते हुए और स्टफ होते हुए दिख जाएंगे। बहुत ही बढ़िया प्रिपरेशन है। ये देखो भाई, इधर जो है प्लेट्स लग रही हैं बैक टू बैक, और ये प्लेट के अंदर आया जी पराठा और साथ में ये चटनी और मक्खन। और भैया दही वगैरह वो एक्स्ट्रा देते हैं, उसका कितने का है? बीस रुपए का दही है। और ये पराठा और ये वाला कितने का है अभी? तीस रुपए का। बहुत बढ़िया, ठीक है sir, thank you so much जी। भाई साहब ये है आज का हमारा स्वाद वटांदरा, और भाई ये पीछे दुकान है जो पराठों की जो खुशबू है ना वो आपको दूर से रोक लेगी यहाँ पे कि भाई कुछ अच्छा मिल रहा है। पराठे अच्छे हैं, लोग बहुत ज़्यादा हैं और भाई भीड़ लगती है यहाँ पे। चंडीगढ़ है तो आपको दिखेगा कि थोड़ा ऑर्गेनाइज्ड है सारा कुछ। चार तवे हैं और खाने वाले चालीस हैं या चार सौ हैं, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे पराठे बैक टू बैक आपको मिल जाएंगे। तो एक बाइट लेते हैं। मैं वैसे प्लेट पकड़ नहीं पा रहा हूँ क्योंकि भाई नीचे से बहुत गर्म है, तो आओ जी इधर दिखाता हूँ आपको। ये है जी पराठा और तेल से एकदम लबालब है भाई। ये आ गई, ओ हो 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 भाई ज़बरदस्त गर्मा गर्म। जितना सेक तवे पे है ना उससे ज़्यादा सेक यहाँ पे है। और भाई ये साथ में चटनी, ये बाइट, वो भाई बहुत गर्म है। ये बाइट, हम्म भाई जैसे पराठे सुबह सुबह आलू वाले पराठे हमें पसंद है ना, ये एग्जैक्टली वैसे हैं। साथ में जो चटनी का स्वाद है ना ये एकदम यूनिक है। ऐसी चटनी या ऐसा जो मसालेदार एक जायका है पराठे के साथ वो हम नहीं खाते। हम यूजुअली क्या करते हैं, दही या मक्खन ये सब चीज़ें ट्राई करते हैं। इसमें आलू में जो मसाला है वो कम है, चटनी में मतलब पूरा ऐसे स्ट्रॉन्ग मसाला आपको अगले दिन तक याद आएगा। Not in a bad way but in a good way कि भाई कल वाले वो पराठे खाते हैं। इतनी ज़बरदस्त चीज़ है। अगर आपने ये पराठे ऑलरेडी ट्राई कर लिए हैं तो कमेंट करके बताओ आपको कैसे लगे। अगर आपने नहीं किया तो कमेंट करके ये बताओ कि कब आ रहे हो और कब खा रहे हो। हम आपको मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जिंदाबाद साडा पंजाब, साडा हिंदुस्तान, जय हिंद। और अगर आप देखना चाहते हो ऐसी एक ज़बरदस्त video about another place that selling amazing parathas, तो भाई ये देखो।